Good morning everyone, sports Yaari में आप सबका स्वागत है। पिछले दो दिनों से जो KHABAR YAAR को आप प्यार दिखा रहे हैं उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। Sports yaari को जो आप अपना पूरा प्यार दिखा रहे हैं उसके लिए भी बहुत बहुत आपको शुक्रिया। चालीस हज़ार से ज़्यादा का परिवार हमारा हो चुका है, आप सबको उसके लिए बधाई और आप सबको उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जो फीडबैक्स आप दे रहे हैं वो सब भी हमको मिल रहे हैं और KHABAR YAAR जो सेगमेंट हमारा शुरू हुआ है पिछले दो दिन से वो कंटिन्यू रहेगा। अखबारों की जो भी खबरें रहेंगी वो सारी आपको इस वीडियो में मिल जाया करेंगी। तो शुरुआत कर लेते हैं आज के सेगमेंट की। सबसे पहली खबर जो आई है वो थोड़ी सी परेशान करने वाली खबर है। अब खबर आई है वानखेड़े से। वानखेड़े का जो ग्राउंड स्टाफ है, जो वानखेड़े की देखरेख में लोग रहते हैं, उनमें से तीन लोग पॉजिटिव आए हैं, जिसमें से दो लोग तो ग्राउंड की देखरेख में रहते हैं और एक जो है वो प्लम्बर हैं वहाँ पर। तो ये वो तीन पॉजिटिव केस और आए हैं वहाँ से। हालांकि इनसे पहले जो दस लोग पॉजिटिव आए थे उनका जब दोबारा टेस्ट हुआ तो वो लोग फिर नेगेटिव हुए, उनकी रिपोर्ट जो नेगेटिव हुई उसके बाद में अभी ये जो और टेस्टिंग जो चल रही थी उसमें तीन लोग और पॉजिटिव आए हैं। उम्मीद कर रहे हैं कि सारी चीज़ें अच्छी रहेंगी क्योंकि दस तारीख को मैच खेला जाएगा वानखेड़े में और उम्मीद करते हैं कि ये IPL का जो सीज़न रहेगा ये भी सेफली पूरा अच्छे से होगा जैसा पिछली बार का सीज़न रहा था। अब उसके बाद हम दूसरी खबर की तरफ बढ़ेंगे तो वो खबर आपको सोशल मीडिया पर पता चल चुकी होगी, लेकिन फिर भी अखबारों में आई है तो मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आपको वो खबर बताऊं। kiran more wicket keeping consultant है मुंबई इंडियंस के, वो पॉजिटिव आए हैं। जो मुंबई इंडियंस ने कुछ फ़ोटोज़ वगैरह पोस्ट करे थे, आप सब लोगों ने उस पर फ़ोटोज़ पर कमेंट वगैरह भी करे हैं और उसमें साफ तौर पे दिखाई दे रहा है कि वो टीम के साथ ही थे। अब kiran more टीम के साथ थे, कौन-कौन से प्लेयर्स थे वो कंटेंशन में आए हैं, कौन-कौन से प्लेयर्स से उनका कॉन्टैक्ट हुआ है, ये सारी चीज़ें देखने वाली रहेगी। लेकिन अच्छी बात यह है कि kiran more को अभी किसी भी तरह की सिम्टम्स नहीं हैं और वो सेल्फ आइसोलेशन में जा चुके हैं। मुंबई इंडियंस ने इस बात को बताया है एक स्टेटमेंट जारी करके। तो एक अच्छी चीज़ है कि उनको कोई भी सिम्टम्स नहीं है। लेकिन ये जो आ, केसेस निकल करके आ रहे हैं IPL शुरू होने से ठीक पहले, ये थोड़ी सी चिंता दे रहे होंगे आप सबको भी। उसके बाद जो तीसरी खबर की तरफ हम बढ़ रहे हैं वो खबर है Delhi Capitals से और Delhi Capitals के लिए बड़ी परेशानी की खबर है ये वाली। अब खबर क्या है? खबर ये है कि Anrich Nortje और Kagiso Rabada पहले मैच में अवेलेबल नहीं रहेंगे। पहले मैच में वो Delhi Capitals की तरफ से नहीं खेलेंगे और उसकी वजह है कि वो मुंबई पहुंचे हैं आ, कल रात को, यानी कि मंगलवार को वो मुंबई पहुंचे हैं और इस यहाँ से उनका जो क्वारंटीन फेज़ रहेगा, क्वारंटीन पीरियड रहेगा, वो उनका सात दिन का रहेगा। तो सात दिन तक वो टीम के साथ नहीं मिल पाएंगे और सात दिन के बाद ही वो खेल पाएंगे। और Delhi Capitals का जो पहला मैच है वो चेन्नई से होने वाला है और ये मैच होगा दस तारीख को, यानी कि शनिवार को ये मैच है और इस मैच के लिए Kagiso Rabada और Anrich Nortje दोनों अवेलेबल नहीं रहेंगे। अब ये दोनों प्लेयर कितने ज़्यादा ज़रूरी हैं Delhi Capitals के लिए, वो अगर आपने पिछला सीज़न देखा होगा तो आपको पता चला होगा। Kagiso Rabada ज़बरदस्त गेंदबाजी करते हैं, Anrich Nortje की रफ्तार जो है वो उससे सबको बीट करते हैं और Delhi Capitals जो फाइनल तक पहुंची थी उसमें Anrich Nortje और Kagiso Rabada का अहम योगदान था। तो ये एक खबर है। Delhi Capitals के जो फैंस हैं उनको थोड़ा सा ही परेशान करेगी खबर, क्योंकि हर टीम चाहती है जो शुरुआत हो रही है वो धमाकेदार शुरुआत होनी चाहिए और ऐसे में अगर आपके दो स्ट्राइक गेंदबाज टीम में नहीं खेल रहे हैं तो ये अपने आप में एक परेशानी वाली बात है। और ऋषभ पंत के लिए भी उनकी पहली कप्तानी रहेगी, पहला मैच रहेगा उनका बतौर कप्तान, तो उससे जुड़ी भी खबर है, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन अब बात कर लेते हैं चौथी खबर की। सौरव गांगुली ने एक स्टेटमेंट दिया है। एक्चुअली जो उनका एक ऑनलाइन प्रोग्राम चल रहा था, ऑनलाइन इवेंट चल रहा था, उसमें सौरव गांगुली से क्वारंटीन पीरियड को लेकर के और बायोसिक्योर बबल को लेकर के बहुत सारी बातचीत हुई। तो उन्होंने बोला कि जो भारतीय खिलाड़ी हैं उनकी सहन शक्ति थोड़ी ज़्यादा होती है, वो मेंटल फिटनेस जो है उसको अच्छे से मैनेज कर पाते हैं और कंपैरिजन अगर करा जाए तो इंग्लैंड के जो प्लेयर्स हैं या ऑस्ट्रेलिया के जो प्लेयर्स हैं या विदेशी जो प्लेयर्स हैं उनके कंपैरिजन में। इस बात के साथ में उन्होंने एक एग्जांपल भी दिया। उन्होंने बताया कि ऑस्ट्रेलिया में भारत खेल करके आया, बायोसिक्योर बबल में सारे प्लेयर्स थे, लेकिन उसके बाद फिर ऑस्ट्रेलिया की टीम ने साउथ अफ्रीका जाना था, वहाँ पर जाने के लिए टीम ने मना कर दिया, ये सारे रिस्ट्रिक्शंस को देखते हुए या कोरोना वायरस आउटब्रेक जो है उसको देखते हुए। तो ये सारी सी चीज़ें हैं। सौरव गांगुली ने बोला है कि मेंटल फिटनेस की आप जहाँ तक बात करेंगे तो भारत के जो खिलाड़ी हैं, भारतीय जो हैं, वो ज़्यादा अच्छे से अपनी मेंटल फिटनेस को मैनेज कर पाते हैं। तो एक ये खबर थी जो कि सौरव गांगुली ने कही थी। अब उसके बाद पांचवी खबर की तरफ हम बढ़ेंगे तो ऋषभ पंत का बतौर कप्तान पहला मैच होगा और वो एक्साइटेड भी होंगे। इतनी कम उम्र में उनको एक टीम का भार मिला है, कप्तानी मिली है, उसके साथ साथ जो थोड़ी सी प्रेशर कर क्रिएट करने वाली सिचुएशन रहेगी। धोनी को अपना मेंटर मानते हैं वो शुरुआत से, और धोनी के खिलाफ ये मैच है उनका। 10 अप्रैल को पहला मैच खेला जाएगा जिसमें Delhi Capitals और चेन्नई सुपर किंग्स आमने सामने होंगी। तो इस मैच में आ, क्या कुछ करेंगे ऋषभ पंत, ये थोड़ी सी देखने वाली चीज़ रहेगी, क्योंकि ऋषभ पंत ने बोला है कि मेरा पहला मैच रहेगा बतौर कप्तान और सामने होंगे माही भाई। तो अब ये थोड़ी सी चीज़ ऐसी है, थोड़ी सी प्रेशर क्रिएट करने वाली सिचुएशन है, लेकिन ऋषभ पंत ने बोला है कि मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है, बाकी एज अ प्लेयर भी मेरे बहुत सारे एक्सपीरियंसेस रहे हैं, सबको कंपाइल करके मैं कुछ अलग करना चाहूँगा सीएसके के खिलाफ। तो ऋषभ पंत ने ये बोला है। अब देखना यही होगा कि जब धोनी और ऋषभ पंत आमने सामने होंगे तब किस तरीके से मुकाबला होता है और क्या कुछ उस समय देखने के लिए मिलता है। तो छठी खबर की तरफ हम बढ़ेंगे अब। अब हनुमा विहारी, आपको पता है कि IPL और टी ट्वेंटी के लिए इस टेस्ट स्पेशलिस्ट के रूप में उनको देखा जाता है, तो उनको वो ज़्यादा तवज्जो IPL को नहीं देते हैं या फिर या टी ट्वेंटी क्रिकेट या लिमिटेड ओवर्स क्रिकेट जो रहता है उसमें उनको नहीं मिलती है, अभी इस बात को कह सकते हैं। तो हनुमा विहारी ने क्या करा है, हनुमा विहारी ने लैंकाशायर एक इंग्लैंड की जो काउंटी टीम है उसमें साथ जुड़ेंगे हनुमा विहारी, और IPL के बाद में इंग्लैंड को इंग्लैंड खेलने के लिए जाना है भारत को, वहाँ पर खेलेंगी भारत की टीम, तो फिर वो जा कर के एक्लेमेटाइज होंगे वहाँ पर, इंग्लैंड की जो कंडीशंस हैं उसको अच्छे से भापेंगे और वो ज़्यादा से ज़्यादा मैचेस खेलने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप भी जो है उसमें भी हनुमा विहारी अहम किरदार निभा सकते हैं। तो हनुमा विहारी काउंटी टीम में जा कर के खेलेंगे और काउंटी क्रिकेट खेलेंगे। जब भारत की टीम वहाँ पे पहुँचेगी तो वो वहाँ पर पहले से मौजूद रहेंगे, काउंटी क्रिकेट वो ऑलरेडी खेल रहे होंगे। अब उसके बाद जो अगली खबर की तरफ हम बढ़ रहे हैं, अगली खबर जो है वो नॉर्थ कोरिया से है। नॉर्थ कोरिया टोक्यो ओलंपिक्स में नहीं हिस्सा लेंगे, उन्होंने बोला है नॉर्थ नॉर्थ कोरिया की तरफ से। और ये जो फैसला है वो कोरोना वायरस आउटब्रेक जो है उसको लेकर के फैसला लिया गया है। अब परेशानी की चीज़ तो है, सारी चीज़ें हो रही हैं, कोरोना के अब केसेस भी दोबारा से बढ़ते जा रहे हैं और पूरे दुनिया में ये सब कुछ चल रहा है। तो ऐसे में नॉर्थ कोरिया ने फैसला लिया है कि वो टोक्यो ओलंपिक्स का हिस्सा नहीं होंगे। पिछले बार भी जब ओलंपिक्स होने वाला था तो बहुत सारे देशों ने अपना नाम वापस ले लिया था ओलंपिक्स से, कोरोना वायरस को देखते हुए, और अपने प्लेयर्स की सेफ्टी के मद्देनज़र ये फैसला सब देशों ने लिया था। और इस बार अब आगे पोस्टपोन कराया गया टोक्यो ओलंपिक्स, और इसमें जो नॉर्थ कोरिया है उन्होंने बोला है कि वो हिस्सा नहीं लेंगे इसका। अब अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं तो फुटबॉल जगत से खबर है और जो चैंपियंस लीग चल रही है, चैंपियंस लीग का क्वार्टर फाइनल मुकाबला आज खेला जाएगा। फर्स्ट फेज़ का यह मैच रहेगा, इसमें बायर्न म्यूनिख की टीम और साथ साथ जो पीएसजी की टीम है वो आमने सामने होगी। पिछले बार का जो फाइनल मुकाबला था इन दोनों टीम्स के बीच में ही हुआ था, जिसमें बायर्न म्यूनिख ने जीत हासिल करी थी, पीएसजी और पीएसजी उस मैच में जीत हासिल नहीं कर पाई थी। लेकिन आज अब की बार ये दोनों टीम सामने सामने होंगी। आज रात देर रात ही मुकाबला खेला जाएगा, तो आप देखते रहिएगा, इस मैच को भी फॉलो करिएगा, इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है। उसके बाद अगर क्वार्टर फाइनल, इसके बाद अगर नॉकआउट फेज़ की बात करें तो फर्स्ट लेग के जो मैचेस हुए थे उसमें रियल मैड्रिड ने लिवरपूल को हराया है, तीन एक से हार का सामना करना पड़ा है। लिवर जीत मिली है आप कहेंगे रियल मैड्रिड को, एक तीन से हार का सामना करना पड़ा है लिवरपूल को। और जो दूसरा मैच रहा था, दूसरे मैच में मैनचेस्टर सिटी ने जीत हासिल करी है और डॉर्टमंड को उन्होंने हराया है दो एक से। तो चैंपियंस लीग भी ज़बरदस्त चल रही है, रोमांचक मुकाबले वहाँ पर देखने के लिए मिल रहे हैं हमको। और फर्स्ट लेग के ये मैचेस थे जिसके बारे में मैंने आपको बताया। अब बात कर लेते हैं Sports Yaari पर आज आपको क्या-क्या मिलने वाला है। Sports Yaari पर लगातार आपको एक्सक्लूसिव वीडियोस मिल रहे हैं, इंटरव्यूज़ मिल रहे हैं। तो जो चेतन सकारिया का जो वीडियो था आज वो आपको ग्यारह बजे मिल जाएगा। तो Sports Yaari पर बने रहिएगा, देखते रहिएगा, क्योंकि सारे वीडियोस आपको मिल रहे हैं। बड़ी इंस्पिरेशनल स्टोरी है उनकी, आप अगर उस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको समझ आएगा। उनके फादर पहले टेम्पो चलाते थे, लेकिन जब फिर उनका प्रोफेशनल क्रिकेट में आगाज़ हुआ तो फिर उन्होंने अपने फादर को उस चीज़ से रोका। और इस तरीके से बहुत सारी उनकी जो एक कहानी है उसमें बहुत छोटी-छोटी सी आपको कहानियाँ मिलेंगी जो कि आपको मोटिवेट करेंगी। तो आप ज़रूर देखिएगा चेतन का वो वीडियो ग्यारह बजे अपलोड होगा और टीज़र आपने ऑलरेडी देख लिया होगा।
इसके अलावा चेन्नई सुपर किंग्स का प्रीव्यू वो आपको आज सात बजे ठीक मिल जाएगा शाम में, आप वो देखिएगा। इसके बाद इसके साथ में हम कोशिश कर रहे हैं पूरी पूरी कि पंजाब का प्रीव्यू कब आएगा। आप सब ये सवाल को भेज रहे हैं, लगातार आप पूछ रहे हैं इस सवाल को, तो पंजाब का प्रीव्यू भी हम कोशिश करेंगे कि आज रात तक आपको मिल जाए। देर रात में ही मिलेगा वो, दस ग्यारह बजे के आसपास मिलेगा। अगर आज मिलेगा तो हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे कि वो भी आपको आज मिल जाए। तो Sports yaari पर आपको सारी खबरें मिल रही हैं लगातार, जो इंटरव्यूज़ हैं एक्सक्लूसिव वो मिल रहे हैं। और अब तो IPL शुरू होने वाला है, तो जो धमाकेदार शुरुआत रहेगी IPL की भी और Sports yaari की भी, वो आपके बिना अधूरी रहेगी। तो Sports yaari को Subscribe करके रखिएगा, नोटिफिकेशन की बेल भी बजा करके रखिएगा, क्योंकि कोई भी अगर अपडेट आएगा तो कोई भी अगर इंटरव्यू आएगा तो वो आपको सीधे सीधे आपके फ़ोन पर नोटिफाई हो जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में आप सबका जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thanks for watching. जो प्यार आप दे रहे हैं Sports yaari को, KHABAR YAAR को, हमारे हर एक वीडियो को वो देते रहिए। अगर आपको पसंद आ रहे हैं सारे वीडियोस तो आप Sports yaari को Subscribe भी कर सकते हैं। आपका इस वीडियो में जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।